हेलो एवरीवन, आप सभी को नमस्कार। मैं niharika, आपका स्वागत है मेरे Dishtam एजुकेशनल चैनल पे। और आज हम क्रिमिनल लॉ के बारे में देखने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इस हेडलाइन पे कि three new criminal लॉ को इन्फोर्स किया जा रहा है जुलाई फर्स्ट को। तो सबसे पहले जानते हैं क्या है पूरा मामला। सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसको इन्फोर्स करने का क्या रीज़न है। तो slow progress by state, not many state have shown the urgency to train the police officer in the new law. क्योंकि सरकार ने अब इस लॉ को बना दिया है तो उन्होंने देखा कि कई राज्य ऐसे हैं जो अर्जेंसी नहीं दिखा रहे हैं अपने पुलिस को, मतलब अपने पुलिस या ऑफिसर को न्यू लॉ के बारे में ट्रेन करने के लिए। तो इसलिए इन्होंने एक डेट नोटिफाइड किया है। यहाँ लिखा now that he now that the date to implement the law have been notified, they do not have an option but no such thing in action and official said. तो उन्होंने एक डेट तैयार कर दिया कि भाई इस तारीख से ये फोर्स हो रहा है और आप सभी को इसको इम्प्लीमेंट करना होगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि ये जो बिल है ये कौन सी बिल है, यानी कुल मिला के एक्ट बन चुकी है। तो ये Bhartiya Nyaya Sanhita, तीन बिल है हमारे। Bhartiya Nyaya Sanhita आप यहाँ देख सकते हैं, Bhartiya Nyaya Sanhita, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता एंड the भारतीय साक्ष्य अधिनियम जो है रिप्लेस किया गया है। जैसे कि आईपीसी, आईपीसी 1860 का जो है इसके जगह पे अब Bhartiya Nyaya Sanhita आ गया है। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता जो है ये सीआरपीसी की जगह पर आ गया है, यानी कि सीआरपीसी जो पहले हुआ करता था उसके जगह पर ये 1898 में आया था, ठीक है, इसके जगह पर अब आ गया है भारतीय नागरिक, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बीएनएसएस। और आपका एक और अधिनियम है भारतीय साक्ष्य अधिनियम। क्या है? भारतीय साक्ष्य अधिनियम बीएसए। इसके मतलब इससे पहले जो एक्ट हुआ करता था उसका नाम था इंडियन एविडेंस एक्ट, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं इसका एक ग्लिम्स दे दे देती हूँ कि ये कैसे एक्ट्स हैं, ठीक है। आईपीसी और सीआरपीसी में क्या डिफरेंसेस है पहले आप ये जानिए। आईपीसी जो होता है इसमें क्राइम डिफाइन है और इसमें क्या पनिशमेंट मिलेगी उसके बारे में है। सीआरपीसी उस पनिशमेंट का प्रक्रिया है, प्रोसीजरल लॉ है, यानी कि आपने ये क्राइम किया है तो उसका ये पनिशमेंट है। और सीआरपीसी में उसको डिफाइन किया गया कि अब पनिशमेंट किस तरीके से मिलेगा, इसमें क्या क्या है, इसमें पूरी पनिशमेंट की डिटेलिंग है, ठीक है। तो और ये जो इंडियन एविडेंस एक्ट है 1972 का, तो ये साक्ष्य के ऊपर बनाया गया एक्ट है, ठीक है। तो अब ये तीन लॉ जो है ये ब्रिटिश इरा का था, अब उसे समाप्त करके इंडियन इरा यानी कि B N S, B N S S और बी एस ए ले आया गया है, ठीक है।
इस न्यूज़ में आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि सेक्शन अगर पूछा जाता है तो उस पर विशेष ध्यान दिए, जैसे 106 सेक्शन 106 का 2 यानी कि Bhartiya Nyaya Sanhita का 106 का 2 जो है, जिसमें पनिशमेंट दिया गया था 0 से 10 year hit and run case, यानी कि कोई गाड़ी चालक है और गाड़ी चलाता है और उनसे दुर्घटना हो जाती है तो उसको 10 साल तक का मतलब जेल जाने का इसमें प्रावधान था, जिसके कारण बहुत ज़्यादा अभी आपने न्यूज़ में देखा होगा कि लोग धरना पे आ गए थे, कई ड्राइवर मतलब चक्का जाम कर दिए थे, ठीक है ना। तो अभी फ़िलहाल इसको क्या कर दिया गया, अभी होल्ड पर रखा गया, अब इस पर देखा जाएगा इसमें और क्या चेंजेस किया जा सकता है या इसे एज it is implement करना चाह रहे हैं, तो इस पर अभी सोचा जा रहा है, फ़िलहाल के लिए इसको अभी पोस्ट किया गया है। और 304 ए अगर देखा जाए इस सेक्शन का, देखिए इधर IPC Indian penal code का 304 A which will be replace by the Bhartiya Nyaya Sanhita, जिसे अभी चेंज कर दिया गया है। Punishment for causing death by negligence, यानी कि जैसे डॉक्टर्स हैं, अगर उन्होंने मान लीजिए कि किसी पेशेंट को ठीक मतलब वो ऑपरेट कर रहे हैं और बाय नेग्लिजेंस यानी कि लापरवाही के कारण उनकी मृत्यु हो जाती है, तो सरकार ने इसमें 2 साल का प्रावधान किया हुआ है। तो ये आईपीसी में था, हालांकि इसे थोड़ा 5 साल किया जा रहा था, तो सरकार ने इस पे अभी विचार कर रहे हैं। फ़िलहाल के लिए अभी दो सौ दो साल इसमें अगर नेग्लिजेंस के कारण किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसका इम्प्रिसनमेंट रहेगा। ये जो बिल है, अभी ये जो बिल आया हुआ है, इसमें आप देख सकते हैं कि ये 21 दिसंबर को लास्ट ईयर यानी 2023 को ये अप्रूवल मिला था और दो पच्चीस दिसंबर को प्रेसिडेंट का एसेंट मिला। इसका मतलब ये एक्ट अब पूरी प्रक्रिया मतलब अब ये पूरे तरीके से नियम बन चुका है, जिससे अब सरकार ने कहा है कि जुलाई 1 को इसको इन्फोर्स कर दिया जाएगा। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें स्टेट का समझ में नहीं, जैसे बहुत स्लो प्रोग्रेस से लोग इसको अडॉप्ट कर रहे थे, इसलिए इसके लिए एक डेट तय किया गया है कि 1 जुलाई को इसको फोर्स किया जाए, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी हैं, उन्होंने कहा है कि ये जो लॉ लाया गया है किसी को पनिश करने के उद्देश्य से नहीं लाया गया है, न्याय लाने के लिए लाया गया है। सबसे पहले आप ये देखिए कि अब जो सेडिशन है, अब ये एक लॉन्गर ऑफेंस नहीं रहेगा, इसके जगह पर एक न्यू ऑफेंस बनाया गया है। अगर हमारे भारत के ऊपर कोई इंडेंजर करता है, यानी कि सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी या यूनिटी पे, यानी कि संप्रभुता, एकता और अखंडता पे कोई वार करेगा तो उसे ऑफेंस माना गया है। अब सेडिशन को यहाँ सर के यहाँ से डिलीट कर दिया गया है। सेडिशन एक्चुअल में क्या है? सेडिशन ये है कि अगर कोई सरकार के खिलाफ, अगर कोई सरकार के खिलाफ सरकार के खिलाफ हेटर फैलाता है, ठीक है, तो उसे पनिशमेंट दी जाएगी। पनिशमेंट में ये था कि उसे मतलब लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट दिया जाएगा। तो इसके बारे में कुछ हिस्ट्री है, तो इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा बताती हूँ कि ये जो लॉ लाया गया था इंग्लैंड, यानी क्योंकि हमारे यहाँ भारत में पता ही होगा आप सभी को कि ब्रिटिशर राज करते थे एक समय पे, तो सत्रह जन सेंचुरी के समय जब ये 1860 वाला जो आईपीसी की जो लॉ है जिसे इम्प्लीमेंट नहीं किया था, उससे भी पहले 1837 में मैकाले जो थे, इनका नाम है मैकाले जी ने इसे इंट्रोड्यूस किया था सेडिशन के लिए। तो वो सरकार के खिलाफ नहीं चाहते थे कि कोई भी उनके खिलाफ बोले, ठीक है। तो मैकाले जी ने, जो कि ब्रिटिश एक पॉलिटिशियन थे, इसको इंट्रोड्यूस किया था। जब हमारा आईपीसी की धारा, जब आईपीसी जब लाया गया, इसे इंट्रोड्यूस किया गया 1860 में, तो जब तब सेक्शन नंबर 124 ए लाया गया, जो कि इनको लगा कि इनको लाना चाहिए था, तो इन्होंने इंसर्ट किया। उस समय जो लाए थे, इनका नाम है जैन स्टीफन, इन्होंने लाया था इसको, ठीक है। तब से ये भारत में इम्प्लाइड था। और पिछले ही साल कई लोग जैसे सरकार के अगेंस्ट जैसे बोलते रहे, मतलब कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो सरकार के खिलाफ खिलाफ नहीं बोलना चाहिए, मतलब एक डेमोक्रेटिकली अपना वॉइस रख रहे थे, तो ये कहीं ना कहीं उनको डर था कि कहीं उनके ऊपर सेडिशन ना लग जाए, तो उन्होंने इस चीज़ को सुप्रीम कोर्ट में रखा। सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा कि इतनी पुराने कानून की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, ठीक है, तो उन पे सेडिशन लगाना ठीक नहीं है। इसी आधार पर सरकार ने क्या किया कि जो सेडिशन है वो हटा दिया, बट उन्होंने क्या रखा कि अगर हमारे भारत को, उनकी भारत की सॉवरेनिटी को, यूनिटी को, इंटीग्रिटी को अगर कोई चोट पहुंचाएगा तो फिर उनके लिए प्रावधान किया गया है, ठीक है। इसमें एक और चीज़ पॉइंट रखा गया है कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम करता है कोई, है ना, तो उसे भी ऑफेंस किया गया है। जैसे it include crime such as kidnapping, extortion, cyber criming on behalf of crime syndicate. Petty organise crime is also an offence. Petty छोटे मोटे क्राइम को भी एक ऑफेंस घोषित किया गया है। यानी कि कोई जानबूझ करके जैसे किसी किडनैपिंग करना, तो एक प्लान्ड वे में जो होता है, है ना, या साइबर क्राइमिंग, ये सभी चीज़ को ऑफेंस के अंतर्गत रखा गया है। साथ ही इसमें जो मॉब लिंचिंग जैसे केस आपने बहुत सारा देखा होगा कि कोई भी व्यक्ति मतलब बीस तीस झुंड मिल करके किसी एक व्यक्ति को मार देते हैं या कोई चोर है तो उसको मार देते हैं। इस आधार पर सरकार ने, जैसे आपने पिछले साल ही देखा होगा कोविड के टर्म में कि कुछ अब ये मॉब लिंचिंग का केस हुआ था 2020 कोविड के टाइम, जहाँ पे एक ब्राह्मण बोले या फिर जो थे उनको कई लोगों ने क्या आधार था ये नहीं पता, तो उन्हों उन्हें उन्हें पत्थर से मतलब चोट पहुंचाई थी। तो वही मॉब लिंचिंग को रोकने के लिए सरकार ने इसमें प्रावधान किया है। तो मर्डर बाय ग्रुप फाइव और मोर पर्सन, यानी पाँच या पाँच से ज़्यादा अगर करते हैं on a ground certain identity maker such as caste, language, यानी कास्ट के आधार पर, लैंग्वेज के आधार पर या पर्सनल बिलीफ के आधार पर करते हैं तो उसे ऑफेंस माना जाएगा। उसके लिए सात साल से लेकर के life time imprisonment even death तक का प्रावधान किया गया है। इसमें कुछ डेफिनेशन है, जैसे offence against the body, the IPC criminalise act such as murder, abetment of suicide assault and causing grievous hurt, the bill has retain this provision. यानी कि आईपीसी में ये था कि अगर कोई मर्डर करता है या फिर सुसाइड करने के लिए उकसाता है या असॉल्ट करता है या उसको हर्ट पहुंचाता है, ये आईपीसी में भी था, तो उसे रिटेन रखा गया बीएनएस में भी। साथ में एक कुछ नए ऑफेंस रखा गया such as organise crime, terrorism, murder by grievous hurt by by a group of people, यानी कि अगर आपने किडनैपिंग ऑर्गेनाइज वे से किया हो या टेररिज्म, इसका भी डेफिनेशन बनाया गया है, है ना। और मॉब लिंचिंग अगर कोई करता है तो इसे भी ऐड ऑन किया गया है। Sexual offence against women, the IPC criminalise act such as rape, voyeurism, stalking and insulting the modesty of women, ये तो रखा ही है साथ में। It increase the threshold the victim be classified as a major in case of gang rape from sixteen to eighteen year of age, यानी कि सोलह से अठारह के बीच में अगर कोई गैंग रेप में शामिल है तो उसको भी इसमें ऑफेंस माना गया। Also criminalise sexual intercourse with a women by deceitful means और मेकिंग फॉल्स प्रोमिसेस, यानी कि जैसा कि आप बीच में देख रहे थे कि लव जिहाद जैसा कुछ केस बन रहा है, हमने देखा है, ठीक है ना, कि महिलाओं को ऐसा फॉल्स प्रॉमिस करके या फिर शादी का बहाना देके या कोई भी केस है, जैसे एनआरआई वाला केसेस भी हो सकता है कि फॉल्स प्रॉमिसेस करते हैं कि ये वो, और then उसके बाद उसका गलत फ़ायदा उठाते हैं, तो उससे भी इसमें क्रिमिनलाइज एरिया में रखा गया है। <coughs> यहाँ टेररिज्म, टेररिज्म जो टेररिज्म है, BNS define terrorism and act that intent, यानी टेररिज्म को डिफाइन बीएनएस में किया गया है, जैसे threaten the unity integrity of security of the country, यानी हमारी अखंडता, एकता या उसकी सिक्योरिटी को अगर कोई पहुंचाता है, मतलब ठेस पहुंचाता है, तो ये टेररिज्म के अंतर्गत आ जाएगा। या फिर जनरल पब्लिक को डिस्टर्ब करता है, ठीक है। Punishment for attempting committing terrorism include, अगर कोई करता है तो उसका क्या पनिशमेंट है, डेथ और life imprisonment and fine ten lakh rupees, या तो उसको लाइफ इंप्रिसनमेंट होगा या तो डेथ कर दिया जाएगा, मतलब उनको फांसी की सजा दी जाएगी या कैपिटल पनिशमेंट जो भी दिया जाएगा, साथ में दस लाख रुपए if result in death of a person. Imprisonment between five year and life and fine of at least five lakh rupees, और कम से कम पाँच साल का, अगर नहीं तो ये नहीं हुआ तो फिर इंप्रिसनमेंट बिटवीन फाइव ईयर, पाँच साल का या लाइफ का, या फिर पाँच लाख रुपए होगा, जैसा मतलब डिफाइंड हो कि भाई किस टाइप का केस है, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि currently under section three zero four A I P C अठारह सौ साठ the punishment of causing death by negligence is two year. IPC में क्या था, दो साल था एंड फाइन था, तो बीएनएस ने इसको रिप्लेस करके कहा था कि कम से कम पाँच साल का जो होगा वो नेग्लिजेंस पर पनिशमेंट होगा, बट अभी फ़िलहाल के लिए इसको दो साल ही रखा गया है, ठीक है। इसमें क्योंकि जो डॉक्टर्स थे उन्होंने कह, कहा था कि भाई कैसे इस टाइप का हो सकता है, तो फिर भी सरकार ने इस पर यही कहा कि नहीं इसको बरता नहीं जाएगा क्योंकि ये लाइफ एंड डेथ का मामला है, ठीक है ना, तो इसलिए इसे अब रिटेन करेंगे। अब इस पर क्या करते हैं आप आगे देखेंगे हम हम तो अब आपसे लेती हूँ मैं अलविदा।
वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी हिट करें और लाइक करें और अपना कमेंट, प्रिय कमेंट जो है लिखें। उसमें जो भी आपको डाउट या जो भी क्वायरीज़ है आप उसमें लिख सकते हैं, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। जैसा भी लगा हो प्लीज़ आप उसमें कमेंट में बॉक्स में बताइए और कुछ इंप्रूवमेंट करना हो तो वो भी बताइएगा जिसे मैं यहाँ पे इम्प्रूवमेंट करूँगी। ठीक है, चलिए, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।